kartick aryan ने वो कर दिखाया जो इन दिनों बॉलीवुड के बड़े बड़े सुपरस्टार भी नहीं कर पा रहे हैं। हाल ही में रिलीज हुई kartick aryan की फिल्म bhool bhulaiyaa 2 बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त कमाई कर रही है। अपने रिलीज के 8 दिन बाद इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 100 करोड़ की कमाई कर ली है। इस फिल्म का क्रेज ऑडियंस में दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। इस फिल्म के सक्सेस होने का एक और बड़ा कारण यह है कि 2007 में कल्ट कॉमेडी bhool bhulaiyaa 2 की पुरानी यादों के कारण kartick aryan की यह फिल्म सिनेमा घरों में सफल हो पाई है। वहीं पिछले कुछ समय से साउथ के सिनेमा की बढ़ती लोकप्रियता के कारण बॉलीवुड के बड़े बड़े सुपरस्टार के सितारे गर्दिश में हैं। इतने बड़े सुपरस्टार होने के बावजूद भी बॉलीवुड वाले अपनी इज्जत नहीं बचा पा रहे हैं। साउथ की पैन इंडिया फिल्में जैसे कि Pushpa the rise, triple R, KGF chapter 2, ये सारी वो फिल्में जिन्होंने बॉक्स ऑफिस पर जमकर कमाई तो की, इसी के साथ द कश्मीर फाइल्स को छोड़कर बॉलीवुड की कई बड़ी बड़ी फिल्मों की बैंड बजा दी। पर हाल ही में बॉलीवुड के उभरते हुए सितारे kartick aryan ने अपनी फिल्म bhool bhulaiyaa 2 से बॉलीवुड की इज्जत बचा ली। kartick aryan ने फिल्म में अपनी दमदार एक्टिंग और अभिनय से दर्शकों का दिल जीत लिया। बॉलीवुड के बॉक्स ऑफिस पर कई सालों से पड़े अकाल को kartick aryan ने समाप्त किया। फिल्म ने रिलीज होते ही पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड तोड़ कमाई की थी। पहले ही दिन kartick aryan स्टारर bhool bhulaiyaa 2 ने 14 करोड़ कमाकर इस साल की बॉलीवुड की पहले दिन सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई थी। उसके बाद से लगातार दूसरे हफ्ते में इस फिल्म ने 100 करोड़ की कमाई कर ली है। kartick aryan वही कलाकार है जिन्हें बॉलीवुड के बड़े-बड़े फिल्म मेकर्स अपनी फिल्मों में नहीं लेना चाहते थे, यहाँ तक कि वे उनके काम की तारीफ करना भी जरूरी नहीं समझते हैं। दरअसल इसका सबसे बड़ा कारण है नेपोटिज्म। दरअसल बॉलीवुड में करण जौहर, आदित्य चोपड़ा सहित अन्य कई बड़े फिल्म मेकर्स पर नेपोटिज्म को बढ़ावा देने का आरोप लगता रहा है। वहीं करण जौहर ने पिछले साल ही अपनी फिल्म दोस्ताना 2 से kartick aryan को बाहर कर दिया था। हाल ही में करण जौहर की बर्थडे की ग्रैंड पार्टी में सारा अली खान, जाह्नवी कपूर, अनन्या पांडे, सनाया कपूर, ईशान खट्टर, आर्यन खान और इब्राहिम अली खान सहित कई तमाम नए सितारे शामिल हुए। लेकिन करण ने अपनी इस पार्टी में कार्तिक को इग्नोर कर दिया, जबकि इन दिनों kartick aryan बॉक्स ऑफिस पर बड़े से बड़े कलाकार को टक्कर देकर आगे बढ़ रहे हैं। वहीं करण जौहर हमेशा अपने फेवरेट स्टार किड्स को लॉन्च करते हुए नजर आते हैं और उनकी तारीफों के पुल बांधते हुए नजर आते हैं। लेकिन करण ने कभी भी kartick aryan की खुलकर तारीफ नहीं की। फिर भी वो कहते हैं ना, जिसका कोई नहीं होता उसका भगवान होता है, और kartick aryan की फिल्म bhool bhulaiyaa 2 ने यह साबित कर दिया। दोस्तों, आपका इस बात पर क्या कहना है, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखें।